आपके बारे में हैं प्रतवीराज चोहान और जैचंद के संबंद के बारे में चलिये जानते हैं कि क्या था आखिरकार प्रतवीराज और जैचंद के बीच में संबंद बहुत जादा सुना होगा आप सबी लोगों ने नाम प्रतवीराज का, ये प्रतवीराज कपूर नहीं है, याद रखिएगा बात हम कर रहे हैं, प्रतवीराज चोहान की, प्रतवीराज चोहान, साथी साथ, ये अच्छा सब्द भी है, कई वार यहाँ इसको सौर य साहद जाता है और जो संबंध हम इस्टावलिस करने वाले हैं जिस व्यक्ति के साथ वो नाम है जैचंद और ये जैचंद जो नाम है ये अपने आप में एक गाली के समान लगता है याद रखिएगा इस चीज को तो क्या था इन दौनों के बीच में संबंध इस वीडियो में जानन ये सारी चीज है अब यहाँ जो प्रतवीराज चोहान है ये कहीं न कहीं बारवी सताबदी के विक्ति हुए हैं बारवी सताबदी सताबदी में क्या होता है बारवी सताबदी मतलब 1100 से 1199 तक की हम बाते यहाँ पर कर रहे हैं इसी समय कहीं इंडिया के अगर हम इतिहास को पर्खें और इंडिया के बारे में जाने तो देखेंगे कि इंडिया जो रहेगा हमारा उस समय का ये पाकिस्तान भी इंक्लूडेड रहेगा अब इसमें जो हमारी राजधानी है आज की या जो छेत्र है वो क्या है दिल्ली और दिल्ली के आसपास का जो छेत्र था उस समय व ठीक है समझ में आ रहा है अब इस दिल्ली सल्तनत या उस समय के दिल्ली सामराज के अगल बगल में भी तो सामराज होगा तो इसके बगल में अगर बात करें इस साइड की बाहे साइड की तो यह जो सामराज हुआ कर रहा था यहां पर सामराज चल रहा था गहडवाल वज का क अब इसके इस साइड भी तो कोई सामराज होगा और यहां इस साइड दाय साइड जो सामराज है उस समय का ये जो सामराज है ये कहलाता था आपका चेहमान सामराज चेहमान ठीक है या इसी को लोग बोलते हैं चोहान ठीक है तो चोहान वंस का साशन चल रहा था और यहां रा बेटी होगी उसी बात है तो बड़ी बेटी की साधी राजा कुछ तो करें तकड़ी नहीं है। तो आपसी रिस्ति बनाके बैभाहिक संबंद बनाके तो यहां चंदर राजा थे उनसे अनफ पाल अपनी बड़ी बीटी की Betsy करवा देते हैं। बड़ी बेटी का नाम क्या है भईया, यहाँ पे हम बात कर लें, चंद्र लेखा नाम है उनका, इनसे साधी करवा देते हैं, विजय चंद की, कौन? पिता जी, और छोटी बेचीजे साधी किसकी करवा देते हैं, सौमिस्वर दयाल की छोटी बेटी का नाम क्या था? करपूर करपूर देवी क्या नाम था भई करपूर देवी इन से साधी करा देगे अब देख रहा हूं sowगय है यो value हो गए कि नहीं हो गए ये दौनों बहने कहा चलेंगी अगल बगल के सावराज़्जिमे चलेंगे अब इन दौनों से एक बच्चे का जनम होता है हला कि दो बच्चों का होता है याद रखना लेकिन एक बच्चे की हम बात कर रहे हैं जिनका नाम है क्या प्रत्वी राज प्रत्वी राज नाम है और ये प्रत्वी राज तीसरे नमबर के हुए है पहले दूसरे नहीं थे तीसरे नमबर के प्रत्वी राज से इनको राय पि और याद रखना यहां वे जैचंद और चंदरलेखा से एक बच्चे का जनम होता है जिसका नाम क्या था जैचंद क्या नाम था भई जैचंद अब भई हुआ यह कि प्रतवी राज और जैचंद के बीच में क्या रिस्ता होगा वैसे तो यह कॉम्पटीटर है एक दूसरे अ अलाग अलाग और आपस में मतबेत होंगे बाभजूद इसके यह रिस्तेदारी भी पढ़ गए न गहीं न गहीं किस प्रकार से रिस्तेदार बने अब आप लोग थोड़े से ज्यादा समझदार है तो लगाईए रिस्तेदारी और कैसे यह क्या हो जाएंगे आपके ठीक है और भाई-भाई रिस्ता है तो भाई-भाई का और हिसाब होगा पाई-पाई का अभी यही हिसाब पाई-पाई के चक्कर पे इनके बहुत सारे युद्ध होते हैं मतबेत होते हैं तो अंगली वीडियो में हम इनके मतबेतों की भी बात करेंगे तो जल्दी से इसक अब तक के लिए जाय हिद्ट